वित्तीय वर्ष के आखिरी दिन शेयर बाजार में शानदार तेजी देखने को मिली है। सेंसेक्स छह सौ उनतालीस अंक मजबूत होकर तिहत्तर हजार छह सौ पैंतीस और निफ्टी दो सौ तीन अंक उछलकर बाईस हजार तीन सौ छब्बीस अंकों पर बंद हुआ। आज बजाज फिनसर्व के शेयर्स में सबसे अधिक तीन दशमलव नौ एक फीसद की तेजी रही। इसके बाद Bajaj finance, Nestle India, SBI और पावर ग्रिड के शेयर्स में भी तेजी देखने को मिली। शेयर बाजार से जुड़ी ज्यादा जानकारी के लिए रोजाना ही हमारे साथ जुड़ते हैं ज़ी बिजनेस के मैनेजिंग एडिटर अनिल सिंघवी जी। बहुत बहुत धन्यवाद अनिल जी आपका आज फिर हमारे लिए समय निकालने के लिए। और आप हमारे दर्शकों को ये बताइए कि आज का दिन बाजार के लिए किन मायनों में खास रहा?
हमारे शेयर बाजार के लिए आज का दिन बेहद खास था। आप सोचेंगे ऐसा क्या खास आज के दिन में, वैसे तो हर रोज ही ट्रेडिंग होती है, बिल्कुल होती है। आज का दिन खास कुछ वजहों से था। पहला, आज इस वित्त वर्ष का आखिरी ट्रेडिंग सेशन था, यानी कि अब तीन दिनों का लंबा वीकेंड है, सीधा पहली अप्रैल को बाजार खुलेंगे, तो ये फाइनेंशियल ईयर एंड के हिसाब से क्लोजिंग वाला मामला था। दूसरा, मार्च की जो वायदा कारोबार की सीरीज है उसका भी आज आखिरी दिन था, इस क्वार्टर का तो आखिरी दिन है ही। तो इन सब के चलते आज की क्लोजिंग बड़ी इंपॉर्टेंट थी। लेकिन क्लोजिंग इस बात पर डिपेंड करती है कि आप खुलते कैसे हैं, और खुलने के लिए पिछले तीन चार दिनों से भारतीय बाजार थोड़ा तेज होने की कोशिश तो कर रहे हैं, मजबूत होने की कोशिश कर रहे हैं, कल भी मजबूत रहे। और आज क्या हुआ, दुनिया भर के बाजारों से, खासतौर से अमेरिका से जो तेजी के संकेत आए पूछे मत। डाउ 500 पॉइंट चढ़ गया एकदम, उम्मीद नहीं थी किसी को। और फिर वहाँ से भारतीय बाजारों ने ट्रिगर्स लिए। कल बैंक निफ्टी की एक्सपायरी थी, आज निफ्टी के लिए आखिरी दिन था। बस शुरुआत सुस्त हुई और हमने सुबह ही सुस्त शुरुआत पे ही ये मान लिया था और कह दिया था कि आज खरीदारी का बहुत बढ़िया दिन है, एक अच्छा मजबूती वाला ट्रेडिंग सेशन हो सकता है। और धीमे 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 बाजार ने वैसी मजबूती बनाई भी। बाईस दो सौ के आसपास खुला, तीन सौ पार किया, हाँ किया, चार सौ भी किया, पाँच सौ भी किया, आज का ही पाँच सौ सोलह। सोचिए लाइफ टाइम हाई बाईस पाँच सौ छब्बीस निफ्टी का जो है उससे सिर्फ दस पॉइंट दूर रहा, ऑलमोस्ट लाइफ टाइम हाई पहुंच गए हम। ये तेजी बनी इतनी खतरनाक, इतनी ज़बरदस्त। बस उसके बाद जो मंथली एक्सपायरी के दिन थोड़ा ऊपर नीचे होता है, प्रॉफिट बुकिंग आती है, आई भी वहाँ से करीबन करीबन वापस से बाईस दो सौ पचास के आसपास ढाई सौ पॉइंट करीबन करेक्ट भी हुआ। लेकिन ठीक है, फाइनली बाईस तीन सौ के ऊपर बंद होने में कामयाब रहे, दो सौ पॉइंट ऊपर। सेंसेक्स में साढ़े छः सौ पॉइंट का बढ़िया उछाल मिला, बैंक निफ्टी भी सवा तीन सौ पॉइंट ऊपर बंद होता दिखा। मिड कैप शेयरों में भी खरीदारी थी, स्मॉल कैप शेयर थोड़े आज ठंडे थे, आज फोकस दिग्गज शेयरों पर ज़्यादा था। तो ग्लोबल मार्केट के अच्छे संकेत, लोकल फंड्स एफ आई की तरफ से खरीदारी के ठीक ठाक आंकड़े और वायदा कारोबार में निफ्टी की मंथली एक्सपायरी। ये सारे कारण थे जिसने बाजार में जोश भरा और लगभग लगभग लाई, लाइफ टाइम हाई के लेवल के आसपास बाजार पहुंच गए। ठीक है भी आज ऑटो शेयरों में अच्छी रफ्तार थी, बढ़िया खरीदारी होती दिखी, सरकारी कंपनियां फिर से दौड़ लगाती दिखी, मज़ा आया मिड कैप कंपनियों में। आज मिड कैप, कई सारे मिड कैप शेयरों में 10 से 20 परसेंट का जो बड़ा उछाल दिखा और जहां भी थोड़ी सी अच्छी खबर तेज दौड़ लगाते दिख रहे हैं। एनबीएफसी फाइनेंस कंपनियों में बढ़िया तेजी बनी है। सो मतलब आज का सेशन ऐसा कि किसी को कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। और पिछले पाँच सात दिनों से, पाँच सात दिन पहले जो मूड ऐसा खराब होकर रखा था ना, ओहो लहू लुहान हो गया, गिर गया, मर गए, पिट गए, वहाँ से जो रिकवरी आई है पिछले पाँच दिनों में, क्या भागा है मार्केट। और जिन लोगों ने हमें देखकर सुनकर पिछले सात आठ दिन पहले पैसे लगाए हैं तो उनके लिए ऑलरेडी उनका पोर्टफोलियो आठ से दस परसेंट ऊपर हो चुका है। तो आज का सेशन बहुत ही बेहतरीन।
अनिल जी, अब आप ये बताइए कि तीन दिनों की छुट्टी के बाद जब बाजार खुलेंगे और सोमवार को वो दिन होगा तो निवेशकों को आप क्या सलाह देना चाहेंगे, कैसा होगा अगला हफ्ता?
अब तीन दिनों का लंबा वीकेंड है, सिर्फ हमारे लिए नहीं पूरी दुनिया के लिए। तो आज रात को जो अमेरिका में होना है वो तो ठीक है, हो गई। कल गुड फ्राइडे है तो लगभग लगभग दुनिया के सारे बड़े बाजार बंद हैं। अब हम खुलेंगे सोमवार सुबह, देखते हैं दुनिया भर में क्या किस तरह की खबरें आती, क्या कुछ होता है। आज तो वैसे भी डेटा बहुत ज़्यादा काम के नहीं होंगे, क्योंकि क्या है कि आज के डेटा में एडजस्टमेंट बहुत होंगे मंथली एक्सपायरी के। लेकिन देखते हैं नई सीरीज की शुरुआत अप्रैल, अप्रैल का महीना आमतौर पर रहता है बाजार के लिए अच्छा। ठीक है, डेटा ये बता रहे हैं दस, पिछले दस सालों के मैंने डेटा निकाले हैं अप्रैल सीरीज के, ये कैसा रहता है। दस में से आठ साल, आठ बार अप्रैल में बाजार में बढ़िया तेजी बनी खरीदारी, और आमतौर पर दो से तीन परसेंट के इंडेक्स में तेजी बन जाती है अप्रैल के महीने में। ठीक है, तो व्यू तेजी की तरफ। एक बार 2019 ऐसा था जहां तीन परसेंट के आसपास मार्केट नेगेटिव रहा, अदरवाइज आमतौर पर अप्रैल का महीना रहता है बाजार के लिए पॉजिटिव। तो अगले, और क्यों होगा पॉजिटिव वो भी मैं बताऊं। मार्च के महीने के एडजस्टमेंट, फंडिंग की रिक्वायरमेंट, प्रमोटर फंड्स की बड़ी बिकवाली, मिड कैप स्मॉल कैप शेयरों को लेकर जो बड़ी चिंताएं, बबल, और आमतौर पर मार्च के महीने में लोग अपनी पोजीशंस कम करने में, बुक्स क्लीन करने में विश्वास रखते हैं, ये सारी चीज़ें पीछे छूट गई। अब अगले हफ्ते जब अप्रैल के लिए आएंगे तो एकदम फ्रेश मूड माहौल में बाजार होंगे और वो आपको थोड़ी और मजबूती दिखाने की कोशिश करेंगे। तो इलेक्शन के पहले एक तेजी का जो माहौल बनना है उसकी शुरुआत अप्रैल सीरीज में होगी, प्री इलेक्शन रैली। जी हाँ, थोड़े बाजार यहाँ से और मजबूती दिखाने की कोशिश करेंगे। लाइफ हाई के बेहद करीब आ चुके हैं निफ्टी पर। अब सपोर्ट जो है वो देख लीजिए, बाईस हज़ार एक सौ पच्चीस, बाईस हज़ार दो सौ कल के लिए मजबूत सपोर्ट का काम करेगा, और ऊपरी स्तर पर बाईस हज़ार चार सौ पचास, बाईस हज़ार पाँच सौ पच्चीस आपके लिए हायर रेंज है। बैंक निफ्टी सैंतालीस हज़ार को पार करके जो बंद हुआ है, अच्छा ब्रेकआउट दिया है, तो अब छियालीस हज़ार आठ सौ सैंतालीस हज़ार, ये दो सौ पॉइंट की रेंज है, बहुत ही मजबूत सपोर्ट। और सैंतालीस हज़ार पाँच सौ के पार निकलकर बैंक निफ्टी जैसे टिका, फिर ये नई रेंज में और तेज दौड़ लगाता नजर आएगा। So overall buy on dips, यानी कि गिरावट में खरीदारी की रणनीति रखनी है। चुनिंदा शेयर आपके पसंद वाले खरीदते रहिए और बाजार अप्रैल के महीने में कुछ और मजबूत होने के लिए तैयार होता दिख रहा है।
Zee News.